दोस्तों, क्या आप प्लान कर रहे थे आपका android phone को कनेक्ट करने के लिए आपका टीवी में, जिसमें आप screen mirroring करके कुछ कंटेंट देखने के लिए, बट दिक्कत आपके सामने ये आ जाता है कि आपका WiFi नहीं है, तो बिना WiFi का आप कनेक्ट नहीं कर सकते, mirroring नहीं कर सकते। बट आज ये वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ, विदाउट WiFi में भी आप आपका android phone का स्क्रीन को mirroring कर सकते हैं आपका एलईडी या एलसीडी टीवी में। Hi friends, welcome back to my channel, this is Bibhu Dutta from Sahu Techno Guide. अगर ये वीडियो आप हमारे चैनल में पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को जरूर subscribe कीजिए एंड लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए। So friend, let's get started. तो ये प्रोसेस में आपको टोटल WiFi का ज़रूरत ही नहीं है, बट कुछ सामान का आपको ज़रूरत पड़ेगा, जैसे कि आपको एक बेस्ट क्वालिटी का HDMI केबल का ज़रूरत पड़ेगा जो कि मिनिमम 18 Gbps का होना चाहिए। तो ये वीडियो का डिस्क्रिप्शन में भी मैं कुछ HDMI केबल का लिंक दिया हूँ, वहाँ से जाके आप चेक कर सकते हैं। दूसरा, आपको एक USB to HDMI adapter का ज़रूरत पड़ेगा, वो भी आपको वायरस टाइप में मिलता है, जैसे कि हज़ार पंद्रह सौ रुपये से लेके सात आठ हज़ार रुपये तक मिलता है। जितना हाई एंड आप लेंगे उसमें अच्छा फीचर्स भी आपको मिलेगा, जैसे कि डुअल डिस्प्ले का भी ऑप्शन आपको मिल जाएगा, कभी कभार स्क्रीन को स्प्लिट करने का ऑप्शन भी मिल जाएगा। अगर आपको ओनली आपका android phone को mirroring करना है तो आप बेसिक वाला भी ले सकते हैं। अगर इन फ्यूचर में भी अगर आपको कुछ करना है तो आप हाई एंड वाला भी ले सकते हैं। तो ये दो चीज़ का मेन रिक्वायरमेंट है। अगर आप ऐसा एक अडोप्टर लेते हैं जिसमें USB A type का पिन है तो उस सिचुएशन में आपको और एक अडोप्टर लेना पड़ेगा जो कि USB A type to C type है, क्योंकि मैक्सिमम फ़ोन में अगर आप android phone देखेंगे तो उसमें सी टाइप का पोर्ट रहता है। अगर आप डायरेक्ट एक ऐसा अडोप्टर लेते हैं जो कि USB C type to HDMI है, देन आपके लिए कोई दिक्कत नहीं है। अगर USB A type to HDMI लेते हैं देन आपको सी टाइप का अडोप्टर का जरूरत पड़ेगा। तो ये वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा आपको कैसे कनेक्ट करना है। उससे पहले हम चेक कर लेते हैं USB to HDMI adapter. मेरे पास जो है वो हाई एंड वाला है, ओराई ब्रांड का है, जिसमें बहुत सारे फीचर्स हैं। तो फ्रेंड्स, मेरे पास जो USB to HDMI adapter है ये देखने के लिए कुछ ऐसा है। जैसे मैं आपको बताया था ये हाई एंड वाला है, तो इसमें आपको दो HDMI का पोर्ट मिलता है, तो एक 4K का मिलता है, एक फुल HD का मिलता है। तो अगर आप ओनली मोबाइल फ़ोन से आपका टीवी को कनेक्ट करना चाहते हैं देन आपको 4K का कोई भी ज़रूरत नहीं है। फुल HD वाला सिंगल पोर्ट भी रहेगा तो भी काम हो जाएगा। तो यहाँ पे इसका पिन अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे डुअल कनेक्शन का प्रोविजन दिया गया है, जैसे कि यहाँ पे USB A type का पिन भी मिलता है एंड यहाँ पे USB C type का पिन भी मिलता है। अगर आपका एडाप्टर में USB A type का पिन है देन आपको ये एक्सटेंशन लेना पड़ेगा, उसके बाद ही आप कनेक्ट कर सकते हैं। अगर डायरेक्ट भी आप कोई भी एडाप्टर लेते हैं जिसमें USB C type का पिन है तो डायरेक्ट आप कनेक्ट कर सकते हैं। तो ये जो एडाप्टर है इसका भी मैं अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू का वीडियो पहले अपलोड कर चुका हूँ। ये ऐसा ही बॉक्स पैक में आता है, तो इसका अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू का वीडियो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से भी आप चेक कर सकते हैं। दोस्तों, इसका कनेक्शन बहुत ही ईजी है। जैसे मेरे पास एक टीवी है एंड उसमें मैं HDMI केबल को कनेक्ट कर दिया हूँ, तो आपको जस्ट एडाप्टर में ये HDMI केबल को लगा देना है।
तो उसके बाद ये जो सी टाइप का पिन है उसको आपका मोबाइल फ़ोन में कनेक्ट कर देना है। तो जैसे ही आप कनेक्ट कर देंगे उसके बाद हर एक एडाप्टर का एक एप्लीकेशन रहता है, वो एप्लीकेशन को आपको बैकग्राउंड में रन करना पड़ता है। मीन्स वो एप्लीकेशन को पहले आपको रन कर देना है, उसके बाद ही आपका mirroring पॉसिबल है। जैसे मैं ये एप्लीकेशन को यहाँ पे रन कर देता हूँ, तो उसके बाद स्टार्ट कर दिया। तो जैसे ही आप स्टार्ट कर देंगे तो आपका स्क्रीन जो है आपका टीवी में आ जाएगा। तो अभी हम HDMI में जाते हैं, HDMI 2 में। तो ये जगह में देख सकते हैं सेम टू सेम स्क्रीन एक ही टाइम में आ रहा है। जैसे ये जगह में देख सकते हैं डिले जो है जीरो के बराबर है। अगर आप कोई भी एप्लीकेशन भी ओपन करते हैं तो मिली सेकेंड के अंदर आपका टीवी में भी ये ओपन हो जाता है। तो ये जगह में कुछ वीडियो कंटेंट भी हम प्ले करते हैं। जैसे ये जगह में आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे प्ले कर दिया, तो फुल स्क्रीन करना है तो फुल स्क्रीन में भी चला सकते हैं। अगर आपको जूम भी करना है तो जूम भी कर सकते हैं। जैसे ये जगह में देख सकते हैं आप जूम भी कर सकते हैं एंड आपका टीवी में भी आपका कंटेंट का आवाज़ भी आ जाएगा। जैसे मैं यहाँ पे वॉल्यूम बढ़ा के आपको दिखा देता हूँ, तो ये जगह में वॉल्यूम में बढ़ा दिया तो कंटेंट का जो वॉल्यूम है वो भी आपका टीवी में आ जाता है। तो इसमें डिले जो है जीरो के बराबर है। बट इसमें एक चीज़ आपको ध्यान देना है, जैसे कि ये mirroring हो रहा है। जैसे कैस्टिंग के टाइम में क्या होता है, आप कोई भी कंटेंट प्ले कर दिए उसके बाद मोबाइल फ़ोन को ऑफ कर दिए, देन आपका कंटेंट जो है वो प्ले होता रहता है। बट अगर आप mirroring करते हैं देन आपका दोनों डिवाइस ऑन रहेगा। जैसे मोबाइल फ़ोन को मैं यहाँ पे बंद कर देता हूँ, जैसे पावर ऑफ कर दिया तो यहाँ पे स्क्रीन सेवर आ जाता है। उसके बाद फिर से अगर आप इसको ऑन करेंगे तो ये फिर से आ जाएगा, जैसे अभी आ गया। तो ये मैक्सिमम केस में आपको बहुत ही हेल्प करता है। जैसे कि अगर आपका टीवी जो है स्मार्ट टीवी नहीं है, नॉर्मल एलईडी एलसीडी टीवी है, तो आपका मोबाइल फ़ोन से आप mirroring करके कोई भी कंटेंट देख सकते हैं, कोई भी ओटीटी ऐप में कोई भी कंटेंट को देख सकते हैं, या नॉर्मल यूट्यूब वगैरह भी चला सकते हैं। अगर आपको गेम खेलने का पसंद है तो आप गेम वगैरह भी यहाँ से प्ले करके बड़ा स्क्रीन में देख के यहाँ से कंट्रोल करके भी आप खेल सकते हैं। दोस्तों अभी आपका मन में एक बहुत बड़ा कंफ्यूजन आ गया होगा कि कौन सा एप्लीकेशन आपको आपका android phone में इंस्टॉल करना है, क्योंकि एप्लीकेशन के बारे में पहले आपको कुछ भी नहीं बताया था। तो ये बहुत ही सिंपल है, मैं आपको बता देता हूँ। कोई भी ब्रांड का अगर आप अडैप्टर लेते हैं तो ब्रांड का एक एप्लीकेशन रहा होगा, वो एप्लीकेशन का डिटेल्स भी आपको उसका यूज़र मैनुअल में मिल जाएगा। वो एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड करना है एंड्रॉयड प्ले स्टोर से, उसके बाद उसको इंस्टॉल कर देना है, उसको रन कर देना है बैकग्राउंड में, उसके बाद ही आप mirroring कर सकते हैं। जैसे कि mirroring करने के लिए वो एप्लीकेशन ही ज़्यादा हेल्प करता है। तो मैं जैसे यहाँ पे ओराई ब्रांड का यूज़ किया था तो उसका एक अलग सा एप्लीकेशन था, वो एप्लीकेशन में इंस्टॉल करके बैकग्राउंड में रन किया, उसके बाद कनेक्ट कर दिया तो दो सेकंड के अंदर mirroring हो गया।
तो ये एप्लीकेशन का इंस्टॉलेशन या डिटेल जानना है तो उसके लिए आपको ये ओराई ब्रांड का अडॉप्टर का अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू का वीडियो देखना पड़ेगा। उसका लिंक भी आपको ये वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो यहाँ पे मैं लो एंड से लेके हाई एंड तक सभी अडॉप्टर का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिया हूँ। आपका जो भी रिक्वायरमेंट रहेगा, जितना फीचर्स का रिक्वायरमेंट रहेगा, उस टाइप का अडॉप्टर आप परचेस कर सकते हैं एंड आपका android phone से आप आपका टीवी को mirroring कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा, लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay tuned.